दोस्तों स्वागत है आपका हमारी Lal Kitab चैनल पर। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सपने में काला पानी देखने का मतलब क्या होता है। अगर आप भी सपने में काला पानी देखने का मतलब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखें और चैनल को subscribe नहीं किया तो अभी कीजिए। सपने में काला पानी देखना यह नकारात्मक सपना माना जाता है। अगर आप सपने में काला पानी देखते हैं या आपके आसपास काला पानी है या आप सपने में काला पानी पी रहे हैं या काले पानी से नहा रहे हैं या काले पानी से आप किसी भगवान को अर्पण कर रहे हैं, काली नदी में सपने में देख रहे हैं, काले पानी में डूब रहे हैं, तो यह सभी सपना अशुभ माना गया है। यह सपना आपके जीवन में समस्या को उत्पन्न करने वाला सपना है, आपके जीवन में मानसिक कष्ट को वृद्धि करने वाला सपना है। यह सपना आपके जीवन में दुख को बढ़ाएगा। यह सपना आपके जीवन में किसी तरह की हानि का संकेत देता है, चाहे वह आर्थिक हानि हो सकता है, शारीरिक हो सकता है या मानसिक हो सकते हैं। विश्वासघात, संघर्ष के बाद सफलता, अपमान, पद खोना इत्यादि को दर्शाता है। अगर आप इस तरह के सपने देखते हैं तो आपको संभल के कोई भी कार्य को करना चाहिए ताकि आपको कोई नुकसान ना हो। सपने में गंदे या काले पानी में तैरते हुए देखना। अगर आप सपने में गंदे या काले पानी में तैरते हुए देखते हैं तो आपके आने वाले समय में जीवन में कष्ट आने के संकेत हो सकते हैं। आपको आने वाले जीवन में कष्ट उठाने पड़ेंगे और आपकी सभी समस्याओं का अंत जल्द नहीं होगा और आपका अच्छा समय आने में बाधा शुरू होगी। सपने में काले पानी की बारिश देखना। सपने में काले पानी की बारिश देखना इस प्रकार के सपने का मतलब यह हो है कि आपने किसी भी कार्य के लिए जितनी मेहनत की है उसका शुभ फल आपको जल्द ही नहीं मिलने वाला है। भविष्य में आप जो भी मेहनत करेंगे उसमें आपको सफलता मिलने में संकट आने के संकेत है।